नमस्कार दोस्तों, मैं महेश येओलेकर और आप देख रहे हैं YouTube channel NextGenMaths। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। वैदिक गणित पाठ एक भाग दो। भाग एक में हम एकाधिकेन पूर्वेण इसी सूत्र के दो उपयोगों के बारे में बात कर चुके हैं। इस भाग दो के अंदर हम तीसरे उपयोग के बारे में बात करेंगे। एकाधिकेन पूर्वेण अर्थ होता है पहले में एक अधिक द्वारा। उपयोग तीन, नौ के साथ समाप्त होने वाली संख्या से एक का विभाजन, मतलब वन बाय नाइनटीन। तो नाइनटीन है वो नौ से समाप्त होने वाली संख्या है, तो एक को उसे विभाजित करना है। उसी तरह से one by twenty nine, one by thirty nine, one by seventy nine को हम इसी सूत्र का यूज करके डिवाइड कर सकते हैं। यहाँ जो मेथड यूज करेंगे उसे कहते हैं मल्टीप्लिकेशन मेथड, मतलब कि गुणन विधि। वन बाय नाइनटीन, तो नाइनटीन के लिए हम एकाधिकेन पूर्वेण सूत्र का यूज करेंगे। नौ से पहले वाली संख्या मतलब कि एक, एक में एक अधिक मतलब कि वन प्लस वन हो जाएगा टू, टू हमारा हो जाएगा मल्टीप्लायर। और वन बाय नाइनटीन को लिखेंगे one by twenty equal to point one divide by two. ये जो वन है उसको हम सबसे लास्ट में मतलब कि राइट साइड लास्ट में लिखेंगे, फिर इस वन को हम मल्टीप्लाई टू से मल्टीप्लाई करेंगे। सो वन इंटू टू हो जाएगा टू। ये जो टू आया उसको भी मल्टीप्लाई करेंगे मल्टीप्लायर से, तो टू इंटू टू फोर, फिर फोर को मल्टीप्लाई करेंगे टू से तो एट, एट को मल्टीप्लाई करेंगे टू से तो बन जाएगा सिक्सटीन, सिक्सटीन का सिक्स और आगे कैरी जाएगा। फिर सिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे टू से तो बन जाएगा ट्वेल्व, ट्वेल्व प्लस वन मतलब कि ये जो कैरी उसमें ऐड करेंगे तो बन जाएगा थर्टीन का थ्री ऊपर एक कैरी। थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे टू से तो बन जाएगा six, six plus one seven, seven को मल्टीप्लाई करो टू से तो बन जाएगा फोर्टीन ऊपर एक कैरी। फोर को मल्टीप्लाई करो टू से तो बन जाएगा एट प्लस वन नाइन, नाइन को मल्टीप्लाई करो टू से तो बन जाएगा एटीन का एट ऊपर एक कैरी। एट को मल्टीप्लाई करो टू से तो सिक्सटीन प्लस वन सेवनटीन का सेवन ऊपर एक कैरी। सेवन को मल्टीप्लाई करो टू से तो बन जाएगा फोर्टीन, फोर्टीन प्लस वन फिफ्टीन का फाइव ऊपर एक कैरी। फाइव को मल्टीप्लाई करो टू से तो बन जाएगा टेन, टेन प्लस वन इलेवन, वन और ऊपर एक कैरी। वन को मल्टीप्लाई करो टू से तो टू प्लस वन थ्री, थ्री को मल्टीप्लाई करो टू से तो बन जाएगा सिक्स, सिक्स को मल्टीप्लाई करो टू से तो बन जाएगा ट्वेल्व का टू ऊपर एक कैरी। टू को मल्टीप्लाई करो टू से तो बन जाएगा फोर, फोर प्लस वन फाइव, फाइव को मल्टीप्लाई करो टू से तो बन जाएगा टेन का जीरो और ऊपर एक कैरी।
फिर जीरो को मल्टीप्लाई करो टू से तो जीरो ऊपर एक कैरी है तो वन, तो ये वैल्यू रिपीट हो जाएगा। तो यहाँ से हम प्रोसेस को स्टॉप करेंगे जीरो पॉइंट, तो यहाँ से हमने प्रोसेस स्टॉप कर लिया और ये हमारा आंसर आ गया one by nineteen. So within a five second हम ये प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। और एक प्रॉब्लम ले लेते हैं वन बाय थर्टीन, पर यहाँ थर्टीन नौ से समाप्त होने वाली संख्या नहीं है, तो क्या मैं उसको नौ से समाप्त होने वाली संख्या में बदल सकता हूँ? उत्तर है हाँ, पर कैसे? तो क्या ऊपर और नीचे तीन से मल्टीप्लाई करूँ तो वन इंटू थ्री थ्री और थर्टीन इंटू थ्री बन जाएगा थर्टी नाइन। ये जो थर्टी नाइन है वो नौ से समाप्त होने वाली संख्या है, तो उसके लिए हम यही मेथड यूज करेंगे, मल्टीप्लिकेशन मेथड। तो नौ से पहले वाली संख्या कौन सी है? तीन, तो तीन में एक अधिक करो मतलब कि तीन प्लस एक हो जाएगा चार, तो हमारा चार जो है वो मल्टीप्लायर बन जाएगा। थ्री बाई थर्टी नाइन को हम लिखेंगे three by forty, thirty nine में एक ऐड करके, तो ये बन जाएगा point three divide by four. इस थ्री को हम सबसे लास्ट लिखेंगे, फिर इस थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे मल्टीप्लायर से, तो मल्टीप्लायर है हमारा फोर, तो थ्री इंटू फोर बन जाएगा ट्वेल्व, ट्वेल्व का टू ऊपर एक कैरी, इस टू को मल्टीप्लाई करेंगे फोर से तो एट और एट प्लस वन बन जाएगा नाइन, नाइन को मल्टीप्लाई करेंगे फोर से तो बन जाएगा थर्टी सिक्स का सिक्स और आगे कैरी जाएगा थ्री, सिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे फोर से तो ट्वेंटी फोर प्लस थ्री तो ट्वेंटी सेवन का सेवन और कैरी जाएगा टू, सेवन को मल्टीप्लाई करेंगे फोर से तो बन जाएगा twenty eight, twenty eight plus two thirty, तो यहाँ आ जाएगा जीरो और आगे जाएगा कैरी थ्री, जीरो को मल्टीप्लाई करेंगे फोर से तो zero, zero plus three three, तो ये वैल्यू रिपीट होगा, इसलिए हम यहाँ प्रोसेस को स्टॉप करेंगे। तो ये हमारा आंसर आ गया वन बाय थर्टीन का zero point zero seven six nine two three. इसके बाद ये फिर से वैल्यू रिपीट होगी zero seven six nine two three. आपको ये मेथड कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Thanks for watching. For more videos like, share, subscribe, press the bell icon of NextGenMaths.